Hello students of class 4. Today we are here with chapter 23 Pochampally. Students, अभी तक आप लोगों ने इस चैप्टर में ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म्स और हैंडीक्राफ्ट्स के बारे में पढ़ा। आज हम लोग देखेंगे process of weaving and tools used in weaving industry. Weaving means बुनाई। इस प्रोसेस में, बुनाई में क्या-क्या प्रोसेस होते हैं और इस प्रोसेस में किस-किस टूल्स का यूज किया जाता है, ये हम लोग देखेंगे। वीविंग का काम यानी बुनाई का काम कैसे किया जाता है, धागे से कपड़ा बनाया जाता है, मीन्स कैसे फाइबर से फैब्रिक बनाया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले थ्रेड यानी जो धागा होता है उसको खरीद कर लाया जाता है। तो ये बच्चों ये हम देखते हैं कि पहले देखते हैं कि थ्रेड यानी धागा क्या है और ये कैसे बनता है। चिल्ड्रन, थ्रेड यानी धागा दो टाइप्स का होता है। पहला होता है क्रॉप बेस्ड, यानी कि प्लांट से थ्रेड बनाया जाता है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है कॉटन, यानी कि कपास से धागे बनाए जाते हैं, इससे सूती धागा बनाया जाता है। और दूसरा है एनिमल बेस्ड, यानी कि सिल्क वूल का जो थ्रेड होता है वह सिल्क वर्म और सिप से बनाए जाते हैं। हम लोगों को समझ, हम बच्चों हम लोग ये समझ गए कि दो टाइप्स का थ्रेड होता है, एक कॉटन और दूसरा सिल्क या वूल। और इन थ्रेड का जो होता है मतलब सिल्क या वूल का, इस थ्रेड का बंडल होता है। तो सबसे पहले क्या होता है, हम लोग बंडल को मार्केट से हम लोग खर-, खरीदते हैं। फिर इस बंडल को पानी में बॉयल किया जाता है ताकि थ्रेड पर किसी प्रकार की कोई डस्ट या गंदगी है वह धुल जाए। इसके बाद थ्रेड को कलर किया जाता है, यानी कि डाई किया जाता है। कलर करने के बाद उसका अलग-अलग बंडल बनाया जाता है। फिर उस बंडल को लूम पे चढ़ाया जाता है। इसका मतलब, लूम का मतलब क्या होता है, लूम करघा होता है। बच्चों आप लोग यहाँ पर देख रहे हो कि ये जो लूम है हमारा, ये यहाँ जो हमारा लूम है, ये, ये आप लोग जानते हैं गांधी जी का, जिसको कि करघा कहा जाता है, जो कि एक प्रकार की मशीन है। पहले क्या होता था कि हाथ से इसका सूत काटा जाता था, हाथ से इसका यूज किया जाता था, लेकिन अब क्या है, अब सब मशीन का यूज किया जाता है। ये हमारा मशीन है जिसे मशीन से हम लोग सूत काटते हैं। यानी कि weaving requires a device called a loom, a metal और wooden frame use to hold the wrap threads.
अब क्या किया जाता है बच्चों, उस जो हमारा जो बंडल होता है उसको लूम पर चढ़ाया जाता है। लूम पर लगने के बाद जिस तरह का धागा लगाया जाता है उसी तरह का कपड़ा बनकर तैयार होता है। जैसे कि अगर रेशम का धागा है तो रेशमी कपड़ा यानी कि सिल्क का कपड़ा बनकर तैयार होगा। उस कपड़े का हम कुछ भी बना सकते हैं, चाहे तो उसकी साड़ी बना सकते हैं या फिर लहंगा या सूट बना सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि लूम पर जिस तरह का धागा चढ़ाया जाता है उसी प्रकार का कपड़ा बनकर तैयार होता है। अगर कॉटन का बंडल चढ़ाया गया है तो कॉटन का कपड़ा बनकर तैयार होगा। फिर उस कपड़े से सुंदर सुंदर शर्ट, साड़ियाँ, बेडशीट, पिलो कवर, कर्टन इस तरह का आइटम बनाया जाता है। और जो लूम होता है उस पर डिज़ाइन कैसे सेट की जाती है, तो बंडल को लूम पर चढ़ाया जाता है। उस लूम में उसमें डिफरेंट डिफरेंट नीडल्स होते हैं। उस नीडल का नंबर होता है, नंबर के हिसाब से उस नीडल को सेट किए जाते हैं और उससे डिज़ाइन बनकर तैयार होती है। और जब धागा उस नीडल से निकाला जाता है तो उससे जो कपड़ा तैयार होता है उस पर डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स होते हैं। तो इस तरह से बहुत सुंदर सुंदर रंगों में डिफरेंट डिफरेंट कपड़ा बनते हैं। बच्चों, आप यहाँ पिक्चर में देख रहे हो, यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले धागे का थ्रेड लिया गया है, फिर इसको ये जो है हमारा लूम है, जो पहले गांधी जी इस तरह का यूज लूम का यूज करते थे, जो कि हाथ से काम हो, हुआ करता था, हाथ से सूत काटा जाता था। लेकिन अब यहाँ क्या है, ये मशीन है, मशीन्स का यूज करके इसमें डिफरेंट अलग-अलग नीडल्स लगा हुआ रहता है। ये नीडल्स में धागा लगाया जाता है और धागा से जिस टाइप का नीडल्स लगाया जाता है उस टाइप से हमारा कपड़ा बनकर तैयार होता है। और अंत में हमारे यहाँ देख रहे हैं बच्चों, सुंदर सुंदर तरह तरह के कलरफुल हमारा कपड़ा तैयार होता है। तो, तो क्या हुआ बच्चों, सुंदर सुंदर कपड़ा, सिल्क का कपड़ा हो या कॉटन का कपड़ा हो, जिस तरह का हम लोग धागा का यूज करते हैं, जिस तरह का लूम पे धागा चढ़ाया जाता है, उस टाइप का कपड़ा हमारा तैयार होता है। और उससे हम सिल्क या कॉटन या वूल किसी टाइप का हम लोग कपड़ा तैयार कर सकते हैं। तो बच्चों, ये था हमारा आज का टॉपिक्स कि हम कि थ्रेड से कपड़ा कैसे बनता है, इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल से जाना। That's all, thank you for today.